एपिसोड स्टार्ट होता है ड्वार्फ बोलता है तो क्या सच में तुमने इसे बनाया है? तेरल भी उनकी बातें सुनकर थोड़ा फ्रस्ट्रेट हो जाता है और बोलता है कि तुम क्या करो, क्या मैंने तुम्हें पहले नहीं बताया कि मैंने इसे बनाया है? तुम लोग मेरे बात पर विश्वास क्यों नहीं करते हो? और हाँ, सबसे इम्पोर्टेंट बात, तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? क्या मैं तुम्हें यहाँ आने से पहले तुम्हें एक लेटर नहीं लिखना चाहिए था? अगर तुम लेटर लिखते तो मैं तुम्हें दूसरी जगह पर अच्छे से welcome करता। और अपने मन में सोचता है इन ड्वार्फ की पसीने की गंध बहुत बेकार है। एक दूसरा ड्वार्फ बोलता है इस लेटर के मुताबिक ये क्या सच में तुम हमें ये देना चाहते हो? तो मैं बता दूं कि ये उसी ब्लूप्रिंट की बात हो रहा होता है। तो एरल बोलता है कि हाँ, क्योंकि हमारे पास कोई ज़्यादा स्किल वाले कोई ब्लैक स्मिथ नहीं है। तभी वो ड्वार्फ बोलते हैं एरल को बीच में रोकते हुए, एनीवेज इस ब्लूप्रिंट में कुछ ऐसे पार्ट्स है जो एक ह्यूमन अपने हाथों से नहीं बना सकता। तेरल उसकी बातें सुनते हैं और अपने मन में सोचते हैं ऐसा इसलिए वो ड्वार्फ बोल रहा है क्योंकि मैंने इसे इस ब्लूप्रिंट को दिया है, क्या ड्वार्फ की यही प्राइड है? तभी एरल बोलते हैं उस ड्वार्फ से, अरे मैं तुम्हें कितनी बार बोलूँ कि इसको मैं नहीं बनाया है अपने हाथों से। फिर बोलता है स्टाइल मारते हुए, क्योंकि मैं एक जीनियस हूँ,
मैंने अपने आँख को बंद करते हुए इस ब्लूप्रिंट को बना लिया था। अगर मैं चाहता तो मैं अपने पैर की उंगलियों से भी इसे बना सकता था और बहुत लंबा चौड़ा फेंकता था। मैं बस कुछ ही टॉपिक्स बताऊंगा। और वो बताता है कि अगर तुम मेरे बचपन के बारे में जान लेते तो तुम भी होशी हो जाते, मैंने ये किया था वो किया था, और तभी तुम मेरे से पूछ रहे हो कि मैंने ये बनाया है कि नहीं, you bastard, और गालियाँ देने लगता है। तभी एक दूसरा ड्वार्फ दूसरे का दूसरे ड्वार्फ के कान में बोलता है कि लगता है कि ये प्रिंस पागल है। तभी वो फर्स्ट वाला ड्वार्फ बोलता है कि हाँ हाँ देख लिया तो को।
वो ड्वार्फ एरल की ऐसी हरकत देख के वो बोलता है ठीक है मैं मान गया कि तुम्ही ने इस ब्लूप्रिंट को बनाया है।
तभी
एरल शांत हो जाता है और बढ़ जाता है और अपने मन में सोचता है कि अच्छा हुआ ये काम किया, और बोलता है कि किसी पागल पर्सन को समझाने से अच्छा कि वो उसे ऐसा दिखाओ कि वो खुद ही पागल है। और बोलता है ठीक है हम लोग इसके ऊपर बात करते हैं और मैं तुम्हें इसके लिए कमीशन भी दूंगा। तभी ड्वार्फ बोलता है कि मुझे इसका कोई मतलब केयर नहीं है। तभी ड्वार्फ बोलता है कि हम यहाँ आने से पहले हम लोगों ने अपना खुद ही डिसीजन ले लिया था और तुम्हें चिंता करने की ज़रूरत नहीं, हम इसे देख लेंगे। तो अरेल भी हैरान हो जाता है, बोलता है क्या तुम लोगों ने पहले से ही अपना डिसीजन ले लिया इतने ईजिली? अगर हमने तो इसके ऊपर बात भी नहीं किया है कि तुम्हें कितना पैसा दिया जाएगा और इसमें क्या क्या लगेगा।
अब हम।
तभी ड्वार्फ उसको बीच में रोक देता है और बोलता है कि हमें इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, तुम्हें चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, हमें जो लेना है कि नहीं लेना है वो हम खुद ही डिसाइड कर लेते हैं। तभी ड्वार्फ वो सीरियस हो जाता है, फिर अरेल से बोलता है ठीक है हम तुम्हारे डील को एक्सेप्ट करते हैं और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि ये ब्लूप्रिंट अभी भी कंप्लीट नहीं है, है ना? अरेल उनकी तरफ देखता है और एक स्माइल देता है और उनसे बोलता है कि मैं तुम्हें ये बताना चाहता था इस आधी ब्लूप्रिंट को दिखा के कि यह ब्लूप्रिंट फेक है कि रियल। तो तुमने इसे देख के पता कर ही लिया होगा कि ये फेक है कि रियल।
तो वो ड्वार्फ बोलता है कि हाँ ठीक है, मैं तुम्हें ब्लेम नहीं करना चाहता क्योंकि एक इंजीनियर की लाइफ टेक्नोलॉजी में ही बसी रहती है। फिर वो ड्वार्फ एकदम प्यार से बोलने लगते हैं एरल से, तो क्या प्लीज़ तुम मुझे उस ब्लूप्रिंट को दिखा सकते हो? तो एरल हैरान हो जाता है और बोलता है कि अभी अभी मैंने क्या देख लिया। फिर एरल बोलता है ठीक है ठीक है, मैं तुम्हें उस ब्लूप्रिंट का सेकंड पार्ट दिखा ही देता हूँ। फिर वो अपने ड्रॉर में से उस सेकंड पार्ट को निकालता है और उस ड्वार्फ को दिखाता है, बोलता है कि ये है, और सभी ड्वार्फ की आंखें चमकने लगती है और वो ड्वार्फ अपने हाथ को आगे बढ़ाते हुए बोलता है ठीक है ये बहुत अच्छा है, चलो इसे मुझे जल्दी से दे दो। लेकिन अपना अरेल उस ड्वार्फ के हाथों से मतलब देता नहीं है, अपने हाथ को पीछे की ओर टान लेता है। तभी वो अरेल उनकी ओर देख के हंसने लगता है। वो ड्वार्फ को भी कुछ समझ में नहीं आता है और तभी वो ड्वार्फ एकदम गुस्से में आ जाता है, बोलता है कि अरे लिटिल शिट बास्टर्ड, और उसके ऊपर कूद के उस ऐसी ब्लूप्रिंट को छीनने लगता है। लेकिन अपने एरेल भी एकदम चालू रहता है, मतलब उसको देता नहीं है उस ब्लूप्रिंट को। और एरेल उस ड्वार्फ को चिढ़ाने लगता है और बोलता है कि ना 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 ना। तभी वो ड्वार्फ बोलता है अरे बास्टर्ड ये तो क्या कर रहा है। तभी एरेल उसको बोलता है स्टाइल मारते हुए, ऐसा कोई तरीका नहीं है कि मैं इस ब्लूप्रिंट को तुम्हें दे दूं। अगर तुम्हें ये ब्लूप्रिंट चाहिए तो मैंने जो तुम्हें फर्स्ट ब्लूप्रिंट दिया है तुम्हें उसका पार्ट को बनाना होगा मेरे ट्रस्ट को जीतने के लिए, तभी मैं इस सेकंड ब्लूप्रिंट को तुम्हें दिखाऊंगा। अरेल बोलता है उस ड्वार्फ से बड़ी प्यार से, क्या तुम समझ गए? तो वो ड्वार्फ भी गुस्सा करते हुए बोलता है कि तुम, तो अरेल बोलता है कि तुमने फर्स्ट ब्लूप्रिंट के पार्ट को बना लिया तो मैं तुमसे प्रॉमिस करता हूँ कि मैं सेकंड ब्लूप्रिंट तुम्हें दे दूँगा। तो वो ड्वार्फ के पास भी कोई रास्ता नहीं रहता है, वो गुस्से में रहता है, बोलता है ठीक है। फिर वहाँ से जाते हुए अपने साथी लोग से बोलता है अरेल से, ठीक है बस तुम थोड़ा देर वेट करो, हम लोग तुम्हें ज़रूर इसको दिखा देंगे। और फायर भरी नज़रों से देख रहा होता है। तो अरल भी उनको देखते हुए बोलता है कि हाँ हाँ ठीक है, और अपने मन में सोचता है कि क्या सच में मेरा ब्लूप्रिंट उन्हें इतना पसंद आया। फिर सोता है और अपने मन में सोचने लगता है कि मेरा प्लान था कि मैं उन्हें पूरा ब्लूप्रिंट को दिखा दूं, लेकिन मैंने अपने माइंड को बीच में ही चेंज कर लिया और इसलिए मैंने आधी ब्लूप्रिंट को उन्हें देखा है और फुल ब्लूप्रिंट को देखा के कुछ ज़्यादा फ़र्क भी नहीं होता। फिर अपने मन में सोचते हुए बोलता है कि मैं उस आधे ब्लूप्रिंट को एक चारे के तौर पे इस यूज़ करूँगा क्योंकि उनके काम करने की स्पिरिट बढ़ सके। और तुम लोग पिक्चर में देख ही सकते हो कि अरल उन्हें बस मछली के चारे की तरह यूज़ कर रहा होता है और वो ड्वार्फ बोलता है कि you little shit bastard. ये सोच सोच के अरल एकदम डेविल जैसा हंसने लगता है। फिर अगले सीन में देखते हैं वो ड्वार्फ आ जाता है और बोलता है कि मैंने इसे कंप्लीट कर लिया है। तो उससे अरल भी गुड बोलता है और वो ड्वार्फ बोलता है कि अग, अगला ब्लूप्रिंट तो, तो अथी अरल भी उस ब्लूप्रिंट को दे देता है। फिर उस ड्वार्फ भी अगले अथी ब्लूप्रिंट को भी बना देता है, बोलता है कि नेक्स्ट ब्लूप्रिंट तो, तो मैं यहाँ पर बता दूँ कि अरल ने उस ब्लूप्रिंट को अलग अलग पार्ट में बांट दिया है क्योंकि वो ड्वार्फ को परेशान करना चाहता था। फिर अगले सीन में देखते हैं कि अरेल सोया हुआ रहता है तो ड्वार्फ वहाँ पर भी आता है और बोलता है कि मैंने अपना काम कंप्लीट कर लिया, अब नेक्स्ट ब्लूप्रिंट तो। और नहाने के टाइम में भी वहाँ पर वो ड्वार्फ आ जाता है, बोलता है कि मैंने अपना काम कंप्लीट कर लिया, फिर से अब अगला ब्लूप्रिंट तो। और यहाँ तक तो अरेल बुक भी पढ़ रहा होता है, लेकिन एक मिनट, अरेल के हाथों में कौन सा बुक है ज़रा गौर करो तो।
छोड़ो जाने तो तुम लोग बहुत भोले हो। तो वो ड्वार्फ बोलता है कि नेक्स्ट ब्लूप्रिंट, और एरेल भी हैरान हो जाता है। एक वीक बाद उस ड्वार्फ को देखते जो हंसते हुए बोलता है कि हे हे, जैसे कि तुमने हमें ऑर्डर दिया था, हमने उस मशीन को बना लिया है पूरी तरह से कंप्लीट। तो अरेल को भी देखते हैं कि अरेल पूरी तरह से शौक रहता है और हैरान भी रहता है और बोलता है कि हे भगवान, ये तो आप सच में बहुत डरावने हैं। और देखते हैं कि वो पेपर बनाने वाली मशीन पूरी तरह से कंप्लीट हो जाती है और अरेल बोलता है कि ये सोच के कि ये लोग तो आप लोग दस दिन के अंदर उस मशीन को बना लेंगे। फिर वो अपने उसी एल्केमिस्ट से बोलता है कि क्या ये नॉर्मली तौर पे काम कर रहा है, तो वो पेपर कैसा है? तो वो एल्केमिस्ट बोलता है कि हाँ मैजेस्टी, ये बहुत अच्छे से काम कर रहा है और उस पेपर को भी दे देता है और देखता है कि वो पेपर पूरी तरह से वाइट रहता है।
अरेल अजीब से शक्ल बना लेते हैं और बोलता है कि ऑफकोर्स ये सब मेरा प्लान के मुताबिक अब चलेगा। और एरेल बताता है कि जो नॉर्मली पेपर रहते हैं वो हाथ से बनते हैं और बनने में भी काफ़ी टाइम लगता है और उसकी क्वालिटी भी अच्छी नहीं लगती है, लेकिन अब जब मेरे पेपर बनाने वाली मशीन को बना लिया था अब ये बिजनेस बहुत अच्छा चलेगा। और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि इस जगह में कागज़ बनाने की पेड़ पौधे भी बहुत अच्छे खासे हैं। फिर वो ड्वार्फ बोलते हैं अरेल से तो ये कैसा है? तो अरेल बोलते हैं कि ये बहुत अच्छा है और बस तुम्हें और भी इस तरह बहुत सारे अथी मशीन को बनाना है। नेक्स्ट सीन में देखते हैं एक बंदे को और वो बोलता है कि प्रिंस एरेल आपसे मिलकर बड़ी होनर की बात हुई, या मुझे फाइलिया का अब आपको लॉर्ड कहना चाहिए। फिर वो अपने बारे में बताता है कि मेरा नाम लीच है और मैं आपकी मदर की मदर का छोटा भाई हूँ। अरेल बताता है कि ये सब कैसे हुआ और वो बताता है कि मैंने अपने मदर को एक लेटर लिखा और बोला कि मुझे अपने बिजनेस करना है पेपर का, इसलिए मुझे एक ऐसा पर्सन चाहिए जो भरोसेमंद हो। और मेरे मदर ने सोचा होगा कि मैं अपने भाई को ही क्यों नहीं भेज दूँ। और अरेल बोलता है कि इसलिए मेरे चाचा ही यहाँ पर खुद आ गए। तो वो बंदा बोलता है अरेल से,
वो बंदा बोलता है कि मैंने सुना है कि आप एक कुछ ऐसी प्रोडक्ट को बेचना चाहते हैं, तो वो क्या है? तो अरेल निकाल के दिखा देता है और बोलता है कि ये वो है और मैं इसके क्वालिटी के ऊपर पूरा कॉन्फिडेंट हूँ। तो वो उसका चचा उस पेपर को ले लेता है, तो हम लोग इसको चचा ही बोलेंगे। वो लेता है, बोलता है क्या ये वो है जो तुम बेचना चाहते हो? तो अरेल बोलता है कि ऑफकोर्स। तभी उसका चचा बोलता है क्या? उसका चचा बताता है कि अगर मैं सच बोलूँ तो ये बिजनेस बहुत रिक्सी है और ये बिजनेस ठीक नहीं है। तो अरेल भी हैरान हो जाता है। तो उसका चचा उस पेपर को देखते हुए बोलता है कि मैं मानता हूँ कि इसकी क्वालिटी भी अच्छी है और तुम इसे बहुत कम दाम में भी बेचना चाहते हो, लेकिन यह बेचोगे तो तुम रिवोल्यूशन ला दोगे, तुम लड़ाई करवा दोगे। और वो बताता है कि जो थी दूसरे मर्चेंट है जो पेपर बनाते हैं उसकी बहुत कम बनता है, लेकिन उसकी कीमत आसमान छू रही है। अगर तुम इसको बीच में लाते हो तो हमारे ऊपर अटैक भी हो सकते हैं। अरेल अपने चाचा को कॉन्फिडेंट करते हुए बोलता है कि आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, जो हमारी पेपर की क्वालिटी है और दूसरे पेपर की क्वालिटी से बहुत बेस्ट है। और वो जो जी दूसरे लोग हैं हमारे ऊपर अटैक करने से पहले दस बार सोचेंगे, क्योंकि जो हमारे को पेपर है और पता नहीं ये पेपर के बारे में कितना बताता है, तो मैं स्किप करता हूँ इसे।
तो उसका चाचा भी मान जाता है, बोलता है ठीक है हम लोग बिजनेस करने के लिए रेडी है। फिर वो अपने मैप को भी ला लेता है और बोलता है ठीक है हम लोग ऐसी बिजनेस करेंगे। तो अरेल उसको अपने चाचा को देखते हुए बोलता है कि देखो मेरे चाचा को बस मैंने थोड़ा सा मोटिवेट का किया, वो बिजनेस करने के लिए मान गए। और इसी के साथ ये वीडियो यहीं ख़त्म।
गाइस ये बहुत बुरा है क्योंकि मेरा मोबाइल का जो डिस्प्ले है उस पर बहुत सारे क्रैक्स आ गए हैं, तो इसलिए मुझे जो manhwa का जो इंग्लिश में लिखा हुआ रहता है वो कुछ ठीक से दिखता नहीं है, तो रीड करने में प्रॉब्लम होता है। और सबसे बेकार बात यह है कि मेरा जो वॉइस है ना वो वॉइस बहुत कम सुनाई दे रहा होगा क्योंकि इसकी जो स्पीकर है वो स्पीकर का भी एल लग गए है। पता नहीं मैं इसे कब ठीक करवा पाऊँगा, मेरे पास अभी पैसे भी नहीं है। छोड़ो मैं ज़्यादा नहीं बोलूँगा, जब ठीक हो जाएंगे तो बहुत अच्छी वीडियो और लाउड वॉइस के साथ आएगी। तब तक के लिए इतना ही काम चलाओ, सायोनारा।